सुशान सिंग राजपूत केस में जग एंगल निकलने के बाद कई सारे ड्रक्स का जिक्र किया जा रहा है इन नामों में एक CBD ओयल का जिक्र सबसे जादा किया जा रहा है रिया चकरवती की वाटसेप से एक CBD ओयल का नाम सामने आया है तो वहीं सुशान की पूर मैनेजर जया शहा ने NCB को बताया कि वो सुशान शधा का पूर रिया चकरवती और कई लोगों के लिए CBD ओयल मंगाती थी जिसके बाद हर किसी के जहन में यही सवाल उठ रहा है कि आखिर ये CBD ओयल है क्या क्या ये ओयल एक घातक ड्रग है इसके इस्तिमाल से क्या होता है क्या CBD ओयल को खरीदने पर जेल हो सकती है तो आईए आपको बताते हैं क्या है CBD ओयल और क्यों ये एक ड्रग के रूप में इस्तिमाल होता है CBD ओयल पर साल 2019 में हुए एक शोध में पता चला था कि भारत में करीब 2.8 प्रतिशत भारतिये इसका इस्तिमाल करते हैं यानि लगभग 3 करोड भारतिये इस ओयल का दिल्ली और मुंबई में सबसे जादा इस्तिमाल होता है हालकी साइको ट्रॉपिक सबस्टेंस एक्ट 1985 के तहट इसे प्रतिबंधित किया गया है क्या होता है CBD ओयल CBD ओयल में कैन्विस पौधे का 40 प्रतिशत अर्थ होता है ये दर्द को कम करने के साथ चिंता को कम करने में प्रभावी होता है CBD तेल भारत के साथ बाकी सभी देशों में पूरी तरहा वैद है इसे दर्द निर्वारत दवा माना जाता है बता दे भारत में इसका बड़े पैमाने पर उप्योग होता है CBD तेल के फाइदे दर्द को करता है दूर मेरुआना का उप्योग दर्द के लिए उन्तिस सो इसा पूर्फ से किया जा रहा है हाली में पता चला कि इसके घटक दर्द में राहत देने के लिए काम आते हैं चिंता और अफसाद को करता है कम इस ओयल को लेने से आपकी चिंता और अफसाद आम तोर पर खत्म हो जाती है जैसे नीन ना अना चिर्चिड़ापन और सिर्दर्द की शिकायत के लिए भी प्राकरतिक इलाज के लिए CBD तेल का उप्योग किया जा सकता है कैंसर से संबंधित लक्षन कम कर सकता है CBD ओयल कैंसर के लक्षन कम करने के अलावा कैंसर के इलाज के लिए भी काम आता है जैसे जी मचलाना उल्टी और दर्द आदी में CBD तेल से मदद मिलती है एक स्टेडी में दर्थ की अन्य दवाओं की तुलना में मरीजों को cbd oil से दर्थ में जल्दी रहत मिलने का दावा किया गया है हिर्दे में भी लाब पहुचाता है cbd oil हाली में एक रिसर्च में दावा किया गया है कि cbd oil से हिर्दे और circulation system में लाब हुआ है इसके अलावा लो ब्रेट प्रेशर वाले लोगों को भी इससे फायदा होने का दावा किया गया है ये उंच रख्ट चाप में भी मददगार हो सकता है क्या CBD ओयल लेने से हो सकती है जेल CBD ओयल भारत के अलावा कई देशों में वैद है ये ओनलाइन भी उपलब्द है लेकिन अगर ये 6.3% से ज़ादा लिया जाता है तो ये अवैद हो जाता है लेकिन अगर ये डॉक्टर की सलहा पर लिया जाता है तो ये एक दवाई के रूप में इस्तिमाल होता है लेकिन जरूस से ज़्यादा इस्तेमाल पर NDPC-1 के तहद केस हो सकता है इसलिए CBD ओयल का उपयोग अववैद नहीं है और नहीं आपको जेल हो सकती है लेकिन इसके उपयोग से पहले अपने चिकिस्चक से दो बार जाच करे और NDPC-1 के तहद दिशा निर्देशों के बारे में सुनिश्चित करे बिना इसे ना खरीदे बियो रिपोर्ट पंजाब के स्रीग्रूप दिली